Hello friends, welcome back to online study zone. आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं आंध्र प्रदेश को अपनी नई राजधानी मिल गई है जिसका मैपिंग भी तैयार हो चुका है। तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आंध्र प्रदेश के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको दूंगा ताकि अगर आपके एग्जाम्स में ये यहाँ से कोई टॉपिक पूछे तो आप डेफिनेटली करके आओ, ठीक है। तो बस दो मिनट का वीडियो बनेगा, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि आंध्र प्रदेश की पहली राजधानी कहाँ थी। तो देखिए फ्रेंड्स, आंध्र प्रदेश जो तेलंगाना से अलग हुआ था, ठीक है, यानी कि आंध्र प्रदेश को तोड़कर तेलंगाना बनाया गया था, तो उन दोनों की राजधानी जो थी वो हैदराबाद को फिक्स किया गया था और कहा गया था कि 10 साल तक हैदराबाद जो होगा वो प्रशासनिक राजधानी दोनों राज्यों की होगी, ठीक है। लेकिन ये भी घोषणा की गई थी कि जो कि आंध्र प्रदेश की राजधानी होगी वो अमरावती को बनाया जाएगा। और हाल ही में दो से तीन दिन पहले की ये बात है जो कि आंध्र प्रदेश को नई राजधानी मिल गई है अमरावती के रूप में। और यहाँ पे मैंने जो मैपिंग लगा रखी है, आप यहाँ पे मैप देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश की जो नई राजधानी होगी वो है अमरावती, ठीक है। अमरावती नई राजधानी बन चुकी है, क्लियर। इसका मैप भी रेडी हो चुका है, आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं, इसकी राजधानी डिक्लेयर हो चुकी है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए कुछ चीज़ें आपको ये जाननी है कि आंध्र प्रदेश से आपके पेपर में क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, ठीक है। देखिए एरिया के अगर अकॉर्डिंग बात करें कि एरिया के अकॉर्डिंग 28 राज्यों में जो कि आंध्र प्रदेश का रैंक क्या आता है तो वो सेवेंथ रैंक आता है, ठीक है, सातवां स्थान है। अगर पॉपुलेशन की बात करें, ठीक है, पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के अनुसार अगर बात करें तो ये दसवें स्थान पर आता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे मैप देख सकते हैं, इसका काफ़ी अच्छा है और ये अपना राजधानी ले चक ले चुका है। अब बात करते हैं कि अगर ये पूछ ले कि आंध्र प्रदेश जो है वो कितने राज्यों से सटा हुआ है, यानी कि इसके जो बाउंड्रीज हैं वो, इसके जो बॉर्डर हैं वो कितने स्टेट से सटे हुए हैं, तो मैंने यहाँ पे डिक्लेयर किया है पांच राज्यों से सटे हैं। अब वो कौन-कौन है मैं आपको एक एक करके बताता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से देखते रहिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट में कौन सा है, तो आंध्र प्रदेश। आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश हमारा ये है, ठीक है, आंध्र प्रदेश हमारा ये है, क्लियर फ्रेंड्स। अब आंध्र प्रदेश ये इसके नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट ये आपका ये हुआ। नॉर्थ वेस्ट में कौन सा है, तेलंगाना, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट में तेलंगाना, ये मैं एक नंबर से डिनोट कर देता हूँ, ये एक नंबर। अब इसके बाद बात करते हैं कि नॉर्थ ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट अगर बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में आप देख सकते हैं दो स्टेट है, कौन कौन, तो पहला एक आता है छत्तीसगढ़ और दूसरा आता है ये आपका उड़ीसा, ठीक है। मैं यहाँ पे इस लोगों को दो कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे एक और यहाँ पे एक, उड़ीसा और छत्तीसगढ़, ठीक है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों के। अब अगर बात करें कि वेस्ट में जो कि पश्चिम में, तो पश्चिम में अगर आप देखें तो पश्चिम में ये कर्नाटक से सटा हुआ है, ठीक है, कर्नाटक में इसको मान लेता हूँ थर्ड, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसके बाद बात करें कि साउथ में, तो साउथ में अगर हम बात करें तो साउथ में हमारा जो नीचे देखिए चेन्नई, ठीक है, नीचे जो है वो चेन्नई यानी कि तमिलनाडु, तमिलनाडु से ये सटा हुआ है, क्लियर फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम देखें कि दो स्टेट यहाँ पे मिलते हैं, एक स्टेट यहाँ और एक यहाँ और एक यहाँ, यानी कि कुल मिलाकर अगर बात करें तो ये पांच राज्यों से सटा हुआ है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके पेपर के लिए, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर रखा है जो कि आपके पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है।
अगर आपसे पूछे कि आंध्र प्रदेश राज्य की जो कि जो कि स्टेट बर्ड कौन सा है, तो स्टेट बर्ड की अगर बात करें तो आप स्टेट बर्ड यहाँ पे देख सकते हैं, रोज रिंगेड पैराकिट, ठीक है, रोज रिंगेड पैराकिट ये आपका इसका राजकीय पक्षी है, ठीक है। अगर राजकीय फूल के बारे में पूछ ले कि राजकीय फूल कौन सा है तो जैस्मिन यहाँ की राजकीय फूल है। और अगर ट्री के बारे में पूछे कि राजकीय पेड़ कौन सा है तो ये नीम हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये थी हमारी आज की इस वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। आई होप कि फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को ये नॉलेज अच्छी लगी और आपने कुछ नया सीखा हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें, लाइक करें और चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको इसी तरह की रोजाना वीडियो अपलोड करता रहता हूँ जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड होती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.